इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सर्च क्या होती है, सर्च क्यों इंपॉर्डन्ट है और डिजिनल मार्केटिंग में इसका क्या रोल है इसको सवालों के जवाब चाहिए, उसको नई चीजें दर्यास्त करनी है, उसको खोजनी है यह सारी चीजें इसका इसका शामिल है और सर्च भी एक तरह से इसका इसका शमार होता है अब तक के मशहूर साइंटिस अलबर्ट आइंस्टेन का ये कहना है कि मतलब ये कि आइंस्टेन के मताबिक ना तो वो बहुत ज़्यादा चलाक थे, ना ही उनके पार किस खास गिफ्ट था, वो बस बहुत ज़्यादा क्यूरियस थे और जिसकी वज़े से आज उन्होंने जितनी भी अज़ादात की, वो हम सब को आज भी बेनेफिट देती है और इंसानियत उनको हमेशा ज़ाद रखती है, उनकी एफ़र्ट की वज़े से लेकिन हमारा टॉपिक यह है कि हमने जो बात करनी है वो सर्च है और सर्च बेसिकली डिपेंड करती है इन्फरमेशन के ओपर वक्त के साथ साथ जिस जिस तरह से साइंस जिद्दत इक्तियार करती जा रही है सारी की सारी इंफर्मेशन जो है वो डिजिटल पे मूव होती जा रही है traditional move होने का मतलब यह है कि आपकी mobile devices आपकी computer और आपकी सारी शीज़ें जो है उन सब पे जो आप connected रहते हैं वो data produce करती है data produce करने में आप for example email create करते हैं आप status update करते हैं आप search करते हैं यह सब शीज़े data points कहलाती हैं और यह data पहना कहीं किसी data base में record हो रहता है एक अंदाजे के मताबिक इनसान जितने भी इस वक्त दुनिया में इनसान है वो अभी तक मुकमल तोर पे internet से connected नहीं हो सके हैं लेकिन 2014 में तकरीबन 40% से ज्यादा लोग जो है वो internet से connected थे जो के बढ़ के 2021 में तकरीबन 50% से ज्यादा इनसान अबादी जो है दुनिया की वो internet से connected होगी यह बहुत बड़ी अबादी है और यह बहुत बड़ी फिगर है इसको हम शायद comprehend ना कर सकें लेकिन अगर इसको digital world में बात करें तो यह तकरीबन data produce इसके जो होगा वो almost अब जो इनसान है वो तकरीबन बाकी इतने भी sources हैं उन सब के मकाबले में इनसान तकरीबन दस गुन जो technologies आ रही हैं यह इसलिए जरूरी है कि इतने बड़े data को किस तरह से index करना है किस तरह से इसको extract करना है लोगों को right information कैसे पहुंचानी है और यह जो सारी चीज़े हैं यह इसके लिए इस मकसब के लिए बहुत सारी search engines आभी तक पिछले कुछ सालों में आए और उनने बह परज हो गया है कुछ का नाम चेंज हो गया है कुछ की technology चेंज हो गी है इन सब search engines में जैसे कि आप देख सकते हैं आपको शहर बहुत सारे इन में से याद भी होंगे लेकिन अब उनमें से बहुत सारे existence नहीं करते हैं इन में एक search engine जो कि Google वो बजाहिर सबसे बहतरीन अभी search की ऐमियत क्या है तो हमें यह understand करना है कि digital marketing के अंदर SEO का रोल इतना important की हो है जब हम SEO की बात करते हैं तो हम उसमें तीन चीजों की बात करते हैं उसमें सबसे पहले search हमें समझनी है कि search engine optimization में search का क्या रोल है फिर search engine का क्या रोल है और फिर search engine के साथ जो optimization का word है यह तीन चीजों में help करती है search आपको त्या बताती है कि जब कोई इनसान कुछ चीज search करता है उसमें उसकी दो तीन वजुहात हो सकती है for example उसको या तो किसी चीज की जरूरत है जिसको needs कह सकते हैं English में या उनको किसी चीज की चाहत है या want है अगर वो किसी चीज को धूनना चाह रहे हैं या उनको किसी चीज की जरूरत अशिद जरूरत है अमरजनसी या नहीं है ये सारी चीज़े search की बिना पे होती है अब ये सारी चीज़े उनको intent कहलाती है ये जो मकसद है basically search का ये intent कहलाता है intent से मुराद क्या है intent से मुराद नियत या मकसद for example अगर आप को doctor की अगर आप hospital चला रहे हैं और कोई बंदा clinic जरूरत कर रहा है तो आपको समझ आ रही है कि ये जो doctor search कर रहा है ये हमारा diet audience हो सकती है और इसको अगर हमारी information मिल जाए तो ये चलके हमारे pass लाज के लिए आ सकता है और doctor से बात कर सकता है अगर इसी तरह से आपको भूक लगी ह तो आप जाकर search करेंगे के recipes क्या हैं अगर आपको recipe for example Chinese restaurant ढूबना है या आपको continental restaurant चाहिए है आप वो search करेंगे और आपको google results दिखाएगा या कोई भी search engine जो आप search पर आप search कर रहे हैं वो आपको उसके against results दिखाएगा और आपको right information जब उस पर आपको मिल जाएगी आप उ दोनों examples के अंदर जो important चीज़ है वो है intent के search करने का मकसद क्या था आपको भूक लगी तो आपने restaurant search किया आपको बिमारी का पना चला या आपको doctor की जरूरत पढ़ी तो आपने information का search किया इसी तरह से अगर आप for example कोई नया mobile search करते हैं या उसके features या उसकी prices search करते हैं आपक मकसद है basically ये बहुत important है marketing के अंदर इस intent को marketers जो हैं वो information इसको information के तोर पर इस्तमाल करते होएं अपनी marketing campaigns इसके अपर drive करते हैं वो marketing campaigns क्या करती हैं वो कोशिश ये करते हैं कि आप अपनी information को लोगों की needs या wants के ताहर धाल लें ताके जो लोग search करें आप उनको वो ही provide करें so कैसा होगा कि अगर आपको पहले से ही ये बता दिया जाए कि अगर आपने को digital बे बिजनस खोलना है तो आपको जो लोग search ये कर रहे हैं तो आप exactly यही provide करते हैं क्योंकि इसकी demand है बहुत सारे businesses को offline में offline world में ये सहुलत मैसर नहीं है आप दुकान खोलते हैं आपको wait करना फटसा है कोई चल के आएगा अंदर दुकान के तो आप उसको sell करेंगे लेकिन digital में आपके पास ये सहुलत मुझूद है कि आप जान सकते हैं कि किस तरह से search काम करती है और इस search के तहट कौन आप उसको information कैसे डाल सकते हैं और उसको कैसे utilize कर सकते हैं किसी भी information website पे जो information के channels हैं वो तीन चार चैनल में divided हैं जब लोग आपको search करते हैं उसमें mostly जो चार बड़े चैनल हैं उनमें search, social, referral या direct जो चार चैनल हैं जो किसी website में भी आपको help करते हैं जहां से आपको traffic आती है अब channels understand करना बहुत जरूरी है चैनल में सबसे बड़ा channel जो है वो search होना तो वो आपको बड़ी qualified traffic खेलाएगी क्योंकि आपकी traffic आपको धूंड के आ रही है जिनको धूंड के जो आ रही है या तो उनको कोई जरूरत है या तो उनको कोई चाहत है अगर आप अपने business को उनकी जरूरत या उनकी चाहत के मताबक धाल लें आप उनकी needs और wants को पूरा करना शुरू कर दें तो आपके लिए बड़ा बहुत मुआके होंगे कि आप उनको convert कर लें बजाए उसके कि आप किसी और business को for example किसी और channel पर अगर आप देखें तो आपको यह नहीं पता कि Facebook में किसी ने login किया तो क्या उसको खाने की जरूरत थी या क्या उसको doctor की जरूर आपको search में मिले की और इसलिए search बहुत एहमियत की हामिल है किसी भी website में अगर आप चैनल वाइस ट्राफिक वाइस देखें तो सबसे बड़ा रोल जो है वो organic search का होता है अगर आपकी website में organic search से traffic नहीं आ रही तो आप lose कर रहे हैं और इसलिए हम कोशिश यह करते हैं कि हम search को understand करें search को यह समझें कि किस तरह से digital marketing में इसकी एहमियत है और हम किस तरह से इसको utilize कर सकते हैं अपनी marketing campaigns के अंदर इसके साथ ही हमें यह भी understand करना है कि बाकी चैनल्स कौन से मजूद हैं लेकिन यह बहुत एहमियत की बात है कि अगर आपको search नहीं पता तो digital marketing overall as a strategy आपके strategy flop हो सकती है यह आप miss कर जाएंगे जो आपको एक इतना important factor इतना important पहलू जिसमें आपको यह बदार चल जाए कि लोग क्या चाहते हैं और आप क्या दे रहे हैं अगर total difference है तो आप lose करेंगे जो बिलकुल exactly needs and wants के मताबिक लोगों की information दे देगा वो win कर जाएगा